नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विशेष मिश्रा और आप जुड़ चुके हैं studyiq के इनिशिएटिव UPSC IQ से। आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज के साथ हम जुड़े हुए हैं, वो ये कि इंडिया ने एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल लॉन्च किया है और वो भी सबमरीन के थ्रू लॉन्च किया है। सबमरीन से लॉन्च किया है, आईएनएस अरिघात से लॉन्च किया है। सोर्सेज के थ्रू ये खबर मिली है, ऑथेंटिकेटेड न्यूज़ है। इस न्यूज़ पर हम आगे चर्चा करेंगे कि ये कैसे हुआ, कब हुआ, कहाँ हुआ और इसके क्या मायने हैं और इससे भारत को क्या फायदे होने वाले हैं, कैसे इसको गेम चेंजर कहा जा रहा है, भारत के इस स्टेप को कैसे गेम चेंजर कहा जा रहा है, इस सब पर चर्चा करेंगे। उससे पहले हम आपको बताते चलें कि अगर आप यूपीएससी के प्रिपरेशन कर रहे हैं, यूपीएससी के एस्पिरेंट हैं, तो आप studyiq के डिफरेंट कोर्सेज से जुड़ सकते हैं, जिसमें एक प्रीलिम्स टू इंटरव्यू का फास्ट ट्रैक कोर्स है, फाउंडेशन बैच है, जिसकी कीमत सत्तर हजार रुपए है। लेकिन अगर आप VMLive code का यूज करेंगे तो मात्र अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे यानी उन्नीस हजार के आसपास इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब हम बात करेंगे इंडियन नेवी ने जो एक टेस्ट किया है जिसकी रेंज पैंतीस सौ किलोमीटर के आसपास बताई जा रही है। ये टेस्ट है के फोर मिसाइल का। के फोर मिसाइल क्या है? के फोर मिसाइल एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है, यानी कि न्यूक्लियर वॉर हेड्स को ले जा सकती है। यानी कि आप ऐसे कह सकते हैं कि हमारे न्यूक्लियर एलिमेंट्स को ले जाकर किसी दूसरे देश में गिरा सकती है, परमाणु हमला कर सकती है, सरल भाषा में ऐसा कह सकते हैं। तो क्या भारत के पास पहले ऐसी मिसाइल नहीं थी जो परमाणु हमला करने में सक्षम थी? जी हाँ, बिल्कुल थी। के फोर मिसाइल भी है। के फोर मिसाइल को लॉन्च किया है इंडिया ने सबमरीन से, ठीक है, पनडुब्बी के थ्रू, जिसको सरल शब्दों में पनडुब्बी कहते हैं कि एक स्थान से सर्विस होती है फिर दूसरे स्थान पर जाकर निकलती हैं, जिसको डिटेक्ट कर पाना, राडार की रेंज में आ, आ पाना बड़ा मुश्किल होता है। इसलिए सबमरीन्स का इस्तेमाल किया जाता है युद्ध वगैरह के क्षेत्रों में, जहां पर आप जो है मिसाइल्स को लॉन्च कर सकते हैं सबमरीन्स के थ्रू। तो अब दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है, एक तो न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है ही, भारत के पास पहले भी न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल थी, लेकिन ये nuclear capable missile K four submarine से लॉन्च की जाएगी, पनडुब्बी से लॉन्च की जाएगी। यानी कि इसको डिटेक्ट कर, कर, कर पाना, किसी सबमरीन को स्पॉट कर पाना वैसे ही बड़ा मुश्किल होता है। सबमरीन को स्पॉट करना, फिर उसके बाद इस मिसाइल को डिटेक्ट करना और एनिमी कंट्री के द्वारा इसको डिस्ट्रॉय करना बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा। तो क्या भारत की ये पहली मिसाइल है जो किसी सबमरीन से लॉन्च कर, जिसको टेस्ट किया गया है सबमरीन के थ्रू? नहीं, ये भारत की दूसरी मिसाइल है। इससे पहले भी भारत ने एक मिसाइल टेस्ट की हुई है जिसका नाम है के फिफ्टीन सागरिका। ठीक है, अगर आप देखोगे तो आप पाओगे कि भारत ने के फिफ्टीन सागरिका एस एल बी एम भी, जो कि प्रेडिसेसर है के फोर का, ठीक है, या आप उसकी पुरानी इमेज दे सकते हो के फिफ्टीन का। तो भारत के पास ऐसी पहली भी एक मिसाइल है जो कि सबमरीन से लॉन्च की जा सकती है और न्यूक्लियर कैपेबल भी है, यानी कि उसका नाम है के फिफ्टीन। लेकिन इस जो के फोर लॉन्च किया इसकी क्या खास बात है? दरअसल जो के फिफ्टीन मिसाइल थी न्यूक्लियर कैपेबल और सबमरीन के थ्रू लॉन्च की जा सकने वाली, उसकी रेंज लगभग सात सौ किलोमीटर के आसपास थी। यानी कि अगर हमें किसी देश पर हमला करना है इस न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल के थ्रू, तो हमें सबमरीन को, हमें पनडुब्बी को उस देश के बड़े करीब ले जाना होगा, उस देश के आसपास कोस्टल रीजन में ले जाना होगा। मान लीजिए हम चाइना को कंसीडर करते हैं, इस समय चाइना को ही रिस्पॉन्स करते हुए मान लीजिए हम ये सब चीजें कर रहे हैं, ये गतिविधियां हो रही हैं, तो चाइना को अगर आप कंसीडर करो तो चाइना पर हमला करने के लिए हमें हांगकांग, वियतनाम, ताइवान वाले क्षेत्र के आसपास कहीं पर होना होगा, तब जाके हम उनके इनर सिटीज में इसको लॉन्च कर सकते हैं के फोर के फिफ्टीन मिसाइल को अगर हमें लॉन्च करना होगा, क्योंकि उसकी रेंज 700 किलोमीटर ही हुआ करती थी। अब हमने इस रेंज को लगभग पांच गुनी ज्यादा बढ़ा लिया है, यानी कि अब बहुत आसान होगा भारत को किसी भी इंडियन ओशन रीजन में अपना सबमरीन सेट करे और वहीं से इसको लॉन्च करे। के फोर मिसाइल की रेंज 3500 किलोमीटर बताई जा रही है, यानी कि चाइना के अगर इनर सिटीज में या किसी कंट्री के इनर सिटीज में अगर हमें nuclear capable missile के थ्रू हमला करना है, अटैक करना है न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल के थ्रू, तो अब हम बड़ी आसानी से इंडियन ओशन से ही अटैक कर सकते हैं। 3500 किलोमीटर की रेंज जो बताई जा रही है, हो सकता हो इससे अधिक की भी रेंज हो, ठीक है, क्योंकि भारत ने पहले कई बार ऐसा चाइना आरोप लगाता है कि भारत जिन भी मिसाइल्स का टेस्ट करता है उनकी रेंज कम बताता है, लेकिन उनकी कैपेबिलिटी उनकी बताई गई रेंज से ज्यादा होती है। तो जी हां, अब भारत 3500 किलोमीटर यानी लॉन्ग रेंज की कैपेबिलिटी रखता है nuclear missiles में, वो भी सबमरीन के थ्रू लॉन्च कर सकता है, जिसको स्पॉट कर पाना बड़ा मुश्किल होता है। यानी कि अगर आप लैंड से कोई न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल किसी एनिमी कंट्री पर डाल रहे हैं, किसी एनिमी कंट्री पर अटैक कर रहे हैं, तो वो उसको डिटेक्ट कर लेंगे अपने एयर डिफेंस सिस्टम से और उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। उसी तरह अगर आप एयर के थ्रू कर रहे हैं, किसी फाइटर जेट के थ्रू अपना न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल लॉन्च कर रहे हैं, तो उसको भी डिटेक्ट करके डिस्ट्रॉय करना आसान होता है। लेकिन सबमरीन को स्पॉट कर पाना ही मुश्किल होता है, अनलेस कि आप जिस सिटी पर अटैक कर रहे हो, जिस स्थान पर, जिस लोकेशन पर अटैक कर रहे हो, वो पूरी तरह से एयर डिफेंस सिस्टम के थ्रू सुरक्षित की गई हो पहले से। जी हाँ, तो ये पूरी डेवलपमेंट है कि इंडिया ने आईएनएस अरिघात से ये nuclear capable missile K four launch किया है, उसका टेस्ट किया है। हालांकि अभी इस पर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस चुप है, डीआरडीओ की तरफ से कोई बयान नहीं आया है। इसके पीछे कारण ये बताया जा रहा है, चूंकि भारत जब भी इस तरह का कोई बड़ा टेस्ट करता है तो चाइना उस पर अपोज करता है, चाइना यूएन में इंडिया को क्वेश्चन करता है कि भारत ने लॉन्ग रेंज की मिसाइल टेस्ट की है जो कि यूएन के नियमों और दूसरे और जो कन्वेंशंस हैं उनके खिलाफ है और भारत पर प्रतिबंध वगैरह की मांग करता है। तो अभी तक भारत की तरफ से कोई आ, आप कह सकते हो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस या डीआरडीओ की तरफ से कोई बयान नहीं आया है। दूसरा, अब देखना यह भी बड़ा दिलचस्प होगा कि चाइना इस पर किस प्रकार से प्रतिक्रिया करता है। जो भी प्रतिक्रिया होगी उसको हम आपको बताएंगे। सेशन से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।